Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको sleeve cutting का बहुत ही अलग और आसान तरीका बताऊंगी। तो इसके लिए पहले मैंने यहाँ पर फ्रंट और बैक पार्ट की कटिंग कर ली है और यहाँ पर मैंने देखिए फ्रंट और बैक पार्ट को अभी ज्वाइन नहीं किया, दोनों अलग-अलग करके रखे हुए हैं। अब मैं स्लीव्स की कटिंग करूँगी। तो स्लीव्स के लिए मैंने यहाँ पर कपड़ा लिया हुआ है और ये स्लीव की चौड़ाई है और ये स्लीव की लंबाई है। और देखिए पहले मैंने इसको लंबाई में एक बार फोल्ड किया सेंटर से, अब इसको चौड़ाई में यानी कि विड्थ वाइज भी हमें एक बार और फोल्ड कर देना है। और यहाँ पे देख सकते हैं कपड़ा अब हमारा चार फोल्ड में आ गया है दोनों तरफ की स्लीव्स के लिए। अब इसकी जो विड्थ है वो मैंने अंदाजे से ग्यारह इंच की ली है और इसकी जो लंबाई है वो हमारी रेडी नाप से ढाई इंच करीब ज़्यादा होनी चाहिए। तो रेडी नाप मुझे चाहिए आठ इंच की, तो ढाई इंच बढ़ा के यानी कि साढ़े दस इंच की मैंने इसकी लंबाई ली है। अब यहाँ से देख सकते हैं ये फोल्डेड वाली साइड है और ये ओपन वाली साइड है। अब यहाँ पर मैं जिसमें भी स्लीव अटैच करनी है वो लीजिए। तो ये फ्रंट वाला पार्ट है तो फ्रंट वाले पार्ट को मैं हटा दे रही हूँ और ये बैक वाला पार्ट मैं ले रही हूँ। तो हमें बैक वाला पार्ट लेना है और यहाँ पर इसको मैं पलट के रख रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये आर्म होल है, ये नेकलाइन है और ये शोल्डर है। तो शोल्डर को हमें यहाँ फोल्डेड वाली साइड, जो कंप्लीट फोल्डेड वाली साइड है, वहाँ से मिलाते हुए रखना है एक कोने पे। तो कोने पे इस तरह से मैंने मिला के यहाँ पे रखा इसको। अब देखिए मैं यहाँ पे फ्रंट वाला पार्ट ले रही हूँ जिसमें मैंने मार्किंग करी थी। तो यहाँ पर जो सिलाई का मार्जिन हम लेते हैं, तो ये सिलाई के मार्जिन को हमें ये पहले बैक वाले पार्ट पे भी मैं इसको ट्रेस कर दे रही हूँ। तो देखिए इतने तक का मेरा यहाँ पर सिलाई का मार्जिन है, एक से डेढ़ इंच का। तो इसमें मैंने निशान लगा लिया है। अब ये निशान तक जहाँ तक ये मार्जिन आया हुआ है इतने तक का आर्म होल हमें ट्रेस करना है। तो इसको इस तरह से हम यहाँ पर मार्जिन तक का आर्म होल को ट्रेस कर लेंगे। और ये हमारा बैक का आर्म होल कर्व बना है अभी। अब यहाँ पे मोहरी के लिए आपको जितनी भी स्लीव की मोहरी रखनी है उतने पे निशान लगाइए। तो मैं पाँच इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब इसको ज्वाइन कर देना है हमें सीधा। अब फ्रंट का आर्म होल कर्व बनाना है तो यहाँ पर जो आर्म होल वाला हिस्सा है यहाँ पर आधा इंच नीचे पे हम निशान लगाएंगे और हल्का सा इसको नीचे को डाउन करते हुए यहाँ साइड में हमें साइड वाले पॉइंट पे ज्वाइन कर देना है, हल्का सा घुमाव देते हुए। तो ये हमारा फ्रंट का आर्म होल कर्व बन गया है। अब देखिए जितना मार्जिन हमने अपनी कुर्ती में लिया होता है ना, उतना ही मार्जिन हमें इसके साइड में भी ले लेना है। तो इसको आप साइड पर रखिए इस तरह से और नीचे तक इतना एक से डेढ़ इंच का जो भी मार्जिन आपका होगा उतना पे निशान लगा लीजिए। अब इसको हमें यहाँ पर साइड में सीधा इस तरह से सीधे में ज्वाइन कर देना है। तो ये हमारे स्लीव की मार्किंग हो गई है। अब सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग भी कर लेनी है। तो सबसे पहले हम बैक का आर्म होल कर्व कट करेंगे, फ्रंट का नहीं कट करना है, पहले बैक का हमें कट करना है। उसके बाद इसको ओपन करते हुए हम रखेंगे। अब हमें इसका फ्रंट का आर्म होल कर्व कट करना है। तो यहाँ पर देखिए नीचे से जो फोल्ड आया उसको भी मैं कट कर ले रही हूँ। तो ये दोनों तरफ की स्लीव्स हमारी यहाँ पे कट होके तैयार हो गई है। अब इसको ज्वाइन कैसे करना है वो मैं बताती हूँ। तो उसके लिए देखिए मैंने फ्रंट और बैक पार्ट को एक दूसरे के ऊपर मिलाते हुए रखा है। अब हमें इसके शोल्डर्स में सिलाई लगानी है और शोल्डर में सिलाई लगाने के बाद हम इसमें स्लीव्स को ज्वाइन करेंगे। तो कैसे करना है वो मैं बता देती हूँ आपको।
तो पहले मैं ये यहाँ पे इसके शोल्डर्स को ज्वाइन कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों तरफ के शोल्डर्स ज्वाइन कर दिए हैं। अब इसको ओपन करते हुए हमें रखना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है ये मेरा बैक वाला पार्ट है, तो इस बैक वाले पार्ट में मैं बी लिख दे रही हूँ और ये जो है ये मेरा फ्रंट वाला हिस्सा है, तो मैं ये इसमें एफ लिख दे रही हूँ। अब मैं यहाँ पे स्लीव ले रही हूँ और स्लीव को अंदर की तरफ को हमें करते हुए रखना है और ध्यान रहे दोनों की कपड़े और स्लीव की सीधी तरफ एक दूसरे की ओर मुँह करते हुए होनी चाहिए। और जो स्लीव का बैक आर्म होल कर्व है वो कुर्ती के बैक आर्म होल कर्व के साथ ज्वाइन होना है और जो स्लीव का फ्रंट आर्म होल कर्व है वो हमारे कुर्ती के फ्रंट आर्म होल कर्व के साथ होना चाहिए। तो इस तरह से हम इसको रखेंगे स्लीव को और उसके बाद स्लीव को बिल्कुल सेंटर से फोल्ड करके इसमें एक छोटा सा कट लगा लेंगे सेंटर पे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि इसका मिड पॉइंट कौन सा है। तो इसमें मैंने कट लगा लिया है। अब देखिए स्लीव के सेंटर को हमें कुर्ती का जो शोल्डर वाला जॉइंट है उसके ऊपर रखना है मिलाते हुए और दोनों तरफ को अब सिलाई लगाते जाना है। तो सिलाई जो हम लगाएंगे वो सेंटर से सिलना स्टार्ट करेंगे। अब बस यहाँ पे ध्यान रहे हमें नीचे जो कुर्ती वाला का आर्म होल है ना उसको खींचना नहीं है, नीचे वाले कपड़े को नहीं खींचना है, नहीं तो आपका आर्म होल छोटा बड़ा हो जाएगा स्लीव और कुर्ती का। तो ये देखिए ये बिल्कुल बराबर है यहाँ पर। तो इस तरह से हमें यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। सेम इसी तरह से ये देखिए यहाँ पे सिल लिया मैंने। अब सेम इसी तरह से इसकी जो दूसरी वाली तरफ है यानी कि फ्रंट आर्म होल की साइड है उसको भी मैं सिलाई लगा लूँगी। बस ध्यान रहे नीचे वाले कपड़े को हमें खींचना नहीं है। यहाँ पर ये भी इस साइड भी बिल्कुल फिट आ रहा है। तो इसी तरह से हमें इसकी कटिंग करके स्टिच कर लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर भी इसको स्टिच कर लिया है और सीधी तरफ को करने के बाद ये यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखेगा हमारा। यहाँ पे देखिए आर्म होल में अच्छे से फिनिशिंग भी आ गई है। और अच्छी फिनिशिंग के लिए आप इसमें प्रेस कर लीजिए। अब ये स्लीव का जो बॉटम वाला मोहरी वाला हिस्सा है इसको भी हमें डबल फोल्ड करना है और डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो ये मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद इसको हमें उल्टी तरफ को सेंटर से फोल्ड करना है और इसके बाद जितना भी हमने अपना मार्जिन लिया हुआ है एक से डेढ़ इंच का, उसके ऊपर हमें यहाँ पर अपने फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसमें सिलाई लगा ली है और अब इसको हमें सीधी तरफ को पलट लेना है। तो देखिए सीधी तरफ को मैंने इसको पलट दिया और देखिए इसके आर्म होल बगल वाले हिस्से में नीचे की तरफ भी देखिए बिल्कुल सही से ज्वाइन हुआ है फिनिशिंग के साथ। और अब मैं इसमें प्रेस कर लूँगी ताकि इसमें और अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। तो ये देखिए मैंने इसमें यहाँ पर प्रेस कर ली है और ये यहाँ पर हमारी स्लीव ज्वाइन हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.